Hello students, मैं Dr.Gajendra Purohit और आज मैं आपके सामने डिस्कस करूंगा कि binomial distribution होता क्या है, कैसे हम यहाँ पे उसका मीन और वेरिएंस निकालते हैं, उसके बाद mgf क्या होता है और mgf से हम मीन वेरिएंस किस तरह से निकालते हैं, ये टॉपिक मैं आपके सामने डिस्कस करूंगा। उसके बाद जो मेरा नेक्स्ट वीडियो होगा उसके अंदर मैं आपको बताऊंगा कि इस पे बेस्ड जो न्यूमेरिकल होते हैं वो हम किस तरह से सॉल्व करते हैं। स्टूडेंट, ये टॉपिक क्लास ट्वेल्थ में भी होता है, पर क्लास ट्वेल्थ में सिर्फ इंट्रोडक्टरी होता है, लाइक वहाँ मीन वेरिएंस और ये सब चीज़ें नहीं होती है, बट यहाँ हम ये सब चीज़ें डिस्कस करेंगे। और स्टूडेंट, इससे पहले मेरे जो भी वीडियोज़ है वो यहाँ पे अपलोडेड है प्रोबेबिलिटी के ऊपर, लाइक मैंने यहाँ पे discrete random variable, continuous random variable, उसके बाद पी एम एफ है, then उसके बाद पी डी एफ है, इन सब पे मैंने यहाँ पे बेसिक कंसेप्ट्स बताए हैं। सो यहाँ पे आई टैब में आप जाके देख सकते हो और मेरे और भी जो वीडियो लाइक इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स और बीएससी पे वो सब यहाँ पे अपलोडेड है। सो स्टूडेंट, अगर आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें और लाइक जरूर करें, सो that कि मैं आगे आपके लिए और भी कंटेंट अपलोड करता रहूँ। स्टूडेंट देखिए, आप probability distribution होता क्या है, आ, ये कब अप्लाई किया जाता है। अब स्टूडेंट के मन में सवाल उठेगा, सर यार डिस्ट्रीब्यूशन की क्या जरूरत है, हम तो वैसे भी कर सकते हैं क्वेश्चंस को, लाइक हम प्रोबेबिलिटी का कंसेप्ट जानते हैं तो हमें आराम से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। सो देखिए यहाँ पे किस तरह से हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। लाइक मैं आपके सामने एक एग्जांपल देता हूं कि एक कॉइन है, एक कॉइन को हमने थ्री बार टॉस किया, लाइक है ना, थ्री, तीन बार टॉस करेंगे तो उसका जो सैंपल स्पेस होता है वो क्या होता है, head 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 tail head tail head tail head head then head tail tail then tail head tail then tail tail head then tail tail tail, ये सैंपल स्पेस होता है, राइट है ना। अब आपसे एक पूछे कि भैया एक कॉइन को हमने तीन बार उछाला, बताओ दो बार हेड आया, इसकी क्या प्रोबेबिलिटी। तो यार भैया आप सैंपल स्पेस लिखोगे और बोलोगे कि सर दो बार हेड तो यहाँ आ रहा है, यहाँ आ रहा है, यहाँ आ रहा है, टोटल एट है, तो probability is three by eight, this is the answer, right. यार ये अच्छी बात है, आपने दो मिनट में इस क्वेश्चन को कर लिया। पर अगर बाई चांस यही क्वेश्चन आपसे ये पूछे कि एक कॉइन को दस बार टॉस किया, कितनी बार टॉस किया, अभी देखो दो तीन बार टॉस किया तो इसके सैंपल पॉइंट्स कितने हुए, एट हुए। आप लिख सकते हो एट को, इजीली लिख सकते हो। पर अगर आपसे बोले कि यार एक कॉइन को हमने टेन टाइम टॉस किया, बताओ फाइव बार हेड है, इसकी क्या प्रोबेबिलिटी, तो भैया आप नहीं कर सकते इसको। टेन टाइम टॉस किया तो उसका जो सैंपल स्पेस होगा वो होगा टू पावर टेन, लगभग एक हज़ार चौबीस पॉइंट आएंगे और एक हज़ार चौबीस पॉइंट को सैंपल स्पेस पे लिखने में लगभग एक दिन लगेगा आपका, है ना। तो इस टाइप की जो बड़े सैंपल स्पेस वाले क्वेश्चंस को हम इजीली binomial distribution से सॉल्व कर सकते हैं। सो डिस्ट्रीब्यूशन का जो मेन ऑब्जेक्टिव ये है कि अगर बड़े बड़े जो क्वेश्चंस आते हैं, लाइक बड़े बड़े सैंपल स्पेस के क्वेश्चंस को हम इजीली डिस्ट्रीब्यूशन की हेल्प से सॉल्व कर सकते हैं। पर आप बोलोगे सर फिर तो बाइनोमियल तो समझ में आ गया, बताओ पॉइसन कहाँ यूज होता है, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन, एक्सपोनेंशियल, यूनिफॉर्म, ये सब डिस्ट्रीब्यूशन कहाँ यूज होता है? भैया सैंपल स्पेस के बिहेवियर के हिसाब से डिस्ट्रीब्यूशन को अप्लाई किया जाता है। लाइक जैसे ये सैंपल स्पेस है, इस सैंपल स्पेस की क्या प्रॉपर्टी है, all the trials are independent. भैया एक सिक्के को हम तीन बार उछाल रहे हैं तो तीनों अलग अलग independent trial, right. Number of n trial is finite, like है ना, अगर मैं आपसे बोलूँ कि एक सिक्के को दस बार उछालो, पचास बार उछालो, एक लाख बार उछालो, ऐसे क्वेश्चंस को हम बाइनोमियल से नहीं करेंगे, फिर हम किससे करेंगे, पॉइसन से करेंगे, है ना। उसके बाद the probability of success is same of each trial, है ना। हर जैसे मैं आपको बोलूँ कि सिक्के को हम तीन बार उछालेंगे तो भैया हेड आने की प्रोबेबिलिटी वन बाई टू रहेगी, ऐसा नहीं कि सिक्का घिस जाएगा और उसकी प्रोबेबिलिटी बार बार आ, मतलब हेडेड ही आता रहेगा, ऐसा कभी नहीं होगा, राइट। तो ये सब तीनों प्रॉपर्टी इस सैंपल स्पेस को क्या करती है, सेटिस्फाई करती है। तो इस टाइप की जो सैंपल स्पेस होते हैं उसके अंदर कौन से डिस्ट्रीब्यूशन अप्लाई करते हैं, बाइनोमियल करते हैं। तो आपको समझ में आया होगा कि binomial distribution कैसे यूज किया जाता है। अभी जैसे इसका जो डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन होता है, मतलब पी एम एफ होता है, वो होता है यहाँ पे P X is equal to N C X P power X Q power N minus X, जहां पर एन क्या होता है, नंबर ऑफ ट्रायल होता है, पी क्या होता है, प्रोबेबिलिटी ऑफ सक्सेस होता है, क्यू क्या होता है, प्रोबेबिलिटी ऑफ फेलियर होता है। लाइक हम जानते हैं पी प्लस क्यू की वैल्यू वन होती है, तो यहाँ पे जो क्यू की वैल्यू होगी वो किसके बराबर होगी, वन माइनस पी के बराबर होगी, राइट। अब जैसे मैं आपके सामने यही क्वेश्चन लूं, मैंने अभी आपके सामने बताया था कि एक सिक्के को तीन बार उछाला जाए, बताओ दो बार हेड है इसकी क्या प्रोबेबिलिटी, तो मैंने बोला थ्री बाई एट। अगर मैं binomial distribution से निकालूं तो भी थ्री बाई एट ही आएगी। लाइक कैसे, देखो एक सिक्के को मैंने कितनी बार उछाला, तीन बार उछाला, हेड अब हेड आने की प्रोबेबिलिटी कितनी है, वन बाई टू, नहीं आने की प्रोबेबिलिटी कितनी भी है, वन बाई टू, है ना। अब आपको क्या करेंगे, सबसे पहले पी एक्स लिखेंगे, एन की जगह कितना रखेंगे यहाँ पे, थ्री रखेंगे, तो ये कितना आएगा देखिए आप, three C X one by two power X, है ना, one by two power three minus X. अब आपको निकालना है दो बार हेड आए, तो जहां पर एक्स है वहां क्या रख देंगे हम, टू रख देंगे, राइट। सो देखिए यहाँ पे कितना आएगा, three C two one by two power two one by two power three minus two, right. इसको सॉल्व करेंगे, थ्री सी टू किसके बराबर होता है, थ्री, ये वन बाई फोर और ये one by eight, then simplify करेंगे तो कितना आएगा, थ्री बाई एट, तो बिल्कुल थ्री बाई एट आ रहा है, है ना। तो इस तरह से डिस्ट्रीब्यूशन को हम यहाँ पे क्या करते हैं, अप्लाई। अब मैं आपसे बोलूं कि भैया एक सिक्के को दस बार उछाले, बताओ पांच बार हेड है, इसकी क्या प्रोबेबिलिटी, तो भैया यहाँ एन की जगह क्या कर दोगे, दस रख दोगे, है ना। Then इसको क्या करोगे यार, पांच बार हेड है तो यहाँ फाइव हो जाएगा, यहाँ फाइव हो जाएगा, है ना, यहाँ फाइव हो जाएगा और यहाँ क्या हो जाएगा, टेन माइनस फाइव, then ये हो जाएगा, इसकी सिंप्लीफाई करेंगे इसकी वैल्यू आ जाएगी। तो इस तरह से हम यहाँ पे क्या करते हैं, सॉल्व कर सकते हैं, राइट। अब मैं आपके सामने यहाँ बताऊंगा कि कैसे हम binomial distribution का मीन और वेरिएंस निकालते हैं। सो स्टूडेंट एक कंसेप्ट और है यहाँ पे, कभी कभी एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि show that P X is P M F. कभी ये पूछ लिया जाए कि ये आप प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन होता है, तो प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन की डेफिनेशन क्या होती है, फर्स्ट होती है कि पी एक्स जीरो और जीरो से क्या होना चाहिए, बड़ा होना चाहिए, समेशन पी एक्स की वैल्यू किसके बराबर होनी चाहिए, वन के बराबर होनी चाहिए, x is equal to zero to n, right. अब चेक करते हैं कि यार इसकी वैल्यू जीरो और जीरो से बड़ी है कि नहीं है। तो देखिए आप क्या करेंगे, summation x is equal to zero to infinity n P X, तो यहाँ पे क्या होगा, summation x is equal to zero to n n C x P power x Q power n minus x. और स्टूडेंट जैसे आप इसको खोलोगे तो आपको यहाँ इलेवंथ क्लास में एक बाइनोमियल एक्सपेंशन का टॉपिक होता है, जैसे आप खोलोगे तो जब x की वैल्यू हम यहाँ पे जीरो रखेंगे तो जब x की वैल्यू जीरो होगी तो यहाँ पे आएगा q power n, फिर ये आएगा n C one P power one Q power n minus one, ऐसे खोलते जाएंगे तो लास्ट में आ जाएगा p power n। और स्टूडेंट हम इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो ये होता है p plus q power n, है ना, और p plus Q की वैल्यू यहाँ पे कितनी होती है, वन होती है, that is equal to one power n, तो ये कितना आएगा, वन आएगा। Hence this is this P X is P M F, क्योंकि इसकी वैल्यू किसके बराबर आ रही है, वन आ रही है ना। Hence this is P X is P M F. अब देखो यार ये एक कंसेप्ट और होता है एमजीएफ का, है ना। तो यहाँ पे कभी कभी आपसे पूछ लिया जाता है कि find moment generating function of binomial distribution. तो यार भैया टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, बहुत इजी है, है ना। binomial distribution का एमजीएफ कैसे निकालते हैं, तो एमजीएफ का फार्मूला होता है, क्या होता है एमजीएफ का फार्मूला, एक्सपेक्टेड, इसको हम लिखते हैं एमएक्सटी, क्या लिखते हैं एमएक्सटी, और इसका वैल्यू होता है एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ई की पावर एक्सटी, ठीक है, मतलब एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ई की पावर एक्सटी होता है। अब देखो क्या होगा, ध्यान दीजिए, अब जैसे ही ई हटाएंगे तो क्या आएगा, ई की power X T, P X D X होता है, याद है मैं आपको इससे पहले वाले वीडियो में बता चुका हूँ एक्सपेक्टेशन कैसे निकालते हैं हम, है ना। अब ये पी एक्स, पी एक्स की वैल्यू यहाँ पे कितनी है, ये रह गई, ये उठा के यहाँ रखेंगे तो x is equal to zero to n e की पावर एक्स टी, यहाँ आएगा n C x p power x q power n minus x, then x is equal to zero to n, देखो ये एन सी एक्स तो एज it is रहने दीजिए, ये और ये एक साथ लिखेंगे तो मैं इसको लिख सकता हूँ पी ई की power t x q power n minus x. अरे मेरे भाई ये ई की पावर एक्स टी है और ये पी पावर एक्स है, है ना। तो ये, ये पावर एक्स और ये पावर एक्स क्या कर दिया हमने, बाहर निकाल दी, तो अंदर क्या बचेगा, ई की पावर टी और पी बचेगा। अब मैं आपको थोड़ा समझाना चाहता हूं, जब मैंने इसको पीएमएफ प्रूव किया था तो मेरे भाइयों इसको ध्यान से देखो, इसकी वैल्यू किसके बराबर होती है, P plus Q power n होता है ना, P plus Q power n होता है, P plus Q power n होता है ना। तो यहाँ पे बिल्कुल सेम टू सेम हो रहा है, यहाँ पी की जगह क्या हो रहा है भैया, पी की पावर टी, और यहाँ पे कितना आ रहा है, Q power n. This is M G F of binomial distribution. समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? बिल्कुल टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं, सीधा सीधा फार्मूला बन रहा है, है ना। कभी कभी आपसे characteristic function पूछ ले, क्या पूछ ले भैया, characteristic function. तो characteristic function कुछ नहीं होता है भैया, इसको डिनोट करते हैं हम फाइव एक्स टी से। क्या बोलते हैं इसको हम, फाइव एक्स टी, या इसको बोलते हैं फाइव एक्स टी बोलते हैं, that is expected value of e की पावर आयोटा एक्स टी, है ना। तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, जहां पर टी है वहां पर क्या आ जाएगा, आयोटा टी आ जाएगा। इसको सिंप्लीफाई करोगे तो यहां पे इसकी जो वैल्यू आएगी वो आएगी p iota t plus q power n आएगा। सो, इस तरह से हम यहाँ पे binomial distribution को पीएमएफ प्रूव करते हैं, एमजीएफ निकालते हैं, सीजीएफ निकालते हैं, है ना। एक और होता है पीजीएफ ही और होता है ना, तो पीजीएफ कुछ नहीं यार भैया, probability जनरेटिंग function, है ना। तो इसको डिनोट करते हैं जेड एक्स टी से, है ना। इसका वैल्यू होता है expected value of z power x।
तो भैया क्या होगा यहाँ पे फार्मूला लग जाएगा सीधा का सीधा, है ना। तो इसकी वैल्यू सॉल्व करोगे आप, है ना, तो लाइक यहाँ आएगा summation x is equal to zero to n z x into p x, p x की वैल्यू क्या आएगी n C x p power x q power n minus x आएगा। Then ये एक्स को एक साथ लिख दो तो summation x is equal to zero to n n C x z p power x q power n minus x, तो ये आएगा z p plus q power n, this is P G F of binomial distribution. So एक लास्ट टॉपिक मैं आपके सामने लूंगा यहाँ पे कि कैसे हम यहाँ पे मीन और वेरिएंस निकालते हैं binomial distribution का। सो स्टूडेंट देखिए यहाँ पे हम लोग मीन और वेरिएंस किस तरह से निकालते हैं binomial distribution का। सो मीन का जो फार्मूला होता है वो क्या होता है यहाँ पे, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं binomial distribution का जो पी एक्स होता है वो होता है n C x p power q power n minus x. Like अब बात करेंगे हम मीन की, तो मीन का जो फार्मूला होता है वो होता है E x that is summation x is equal to zero to n x p x, है ना। तो ये आएगा x is equal to zero to n x p x की वैल्यू आएगी n C x p power x q power minus है एन माइनस एक्स। थोड़ा समझने की कोशिश करना, यहाँ पे क्या होता है देखिए आप, x is equal to zero to n x तो एज it is आएगा, एन सी एक्स का फार्मूला होता है क्या होता है n factorial x factorial n minus x factorial, है ना, p power x q power n minus x, ये फार्मूला होता है। मैं आपको थोड़ा समझा दूं, एन सी एक्स का फार्मूला होता है एन फैक्टोरियल, है ना, एक्स फैक्टोरियल और एन माइनस एक्स फैक्टोरियल, ये फार्मूला मैंने यहाँ पे अप्लाई किया है ना। अब देखो होता क्या है, ध्यान दीजिए, x is equal to zero to n, अब ये x है, ये एन फैक्टोरियल आएगा, x factorial को क्या लिख सकते हैं x into x minus one factorial n minus x factorial p power x q power n minus x. भाई साहब आपको बता दूं मैं यहाँ पे जैसे पांच फैक्टोरियल, पांच फैक्टोरियल क्या लिख सकते हैं, पांच इंटू चार फैक्टोरियल लिख सकते हैं ना अपन, वही सेम किया, x factorial तो क्या करा x और उससे एक कम फैक्टोरियल, ठीक है, वही कंसेप्ट यहाँ अप्लाई किया, ठीक है। सो ये x से ये x क्या हो गया, कैंसिल हो गया। अब भैया यहाँ x की जगह x minus one आ रहा, तो सब जगह जहां पर भी x है वहां क्या चाहिए अपने को, x minus one चाहिए। तो क्या करेंगे ध्यान दीजिए, तो देखो ये summation x is equal to zero to n, अब देखिए यहाँ पे यहाँ आ रहा x minus one factorial, मुझे यहाँ भी क्या चाहिए x minus one, तो मुझे n minus one minus x minus one factorial करना पड़ेगा। तो देखो ये वन से वन कैंसिल तो बिल्कुल है ना। अब यहाँ पे n की जगह n minus one चाहिए, तो ये n factorial इसको हम लिखेंगे n into n minus one factorial, then यहाँ पे ये पी एक्स है तो एक p को बाहर निकाल देता हूँ, तो p x minus one, then ये तो एज it is आ जाएगा n minus one minus x minus one. भैया इसको सिंप्लीफाई करोगे तो वापस n minus x ही आएगा, इसको सिंप्लीफाई करोगे तो यही आएगा, है ना। नाउ देखिए अब क्या होगा, ये n और p को तो बाहर निकाल देते हैं अपन, है ना, ये आएगा summation x is equal to n, then ये आएगा n minus one factorial n minus one minus x minus one factorial, है ना, ठीक है। Then ये आएगा p power x minus one q power n minus one minus x minus one, इसको हम सिंप्लीफाई करते हैं, है ना। तो यहाँ से इसकी वैल्यू किसके बराबर होती है, वन के बराबर होती है। तो ये हमारा जो होता है ये क्या होगा, हमारा मीन होगा, this is called mean, right. तो इस तरह से हम यहाँ पे क्या निकालते हैं, मीन को निकालते हैं ना। इसकी वैल्यू वापस वो p plus q power n minus one हो जाएगा, है ना।
लाइक इसको सॉल्व करोगे तो यहाँ से इसकी वैल्यू कितनी आएगी, ये एन पी, और ये आएगा p plus q power n minus one, और इसकी वैल्यू वन होती है तो ये एन पी के बराबर हो जाएगा, राइट। अब आपको क्या निकालना भैया, वेरिएंस निकालना। तो वेरिएंस का फार्मूला जो होता है वो क्या होता है, मैं अगर यहाँ बात करूँ आपके सामने वेरिएंस, तो इसकी वैल्यू जो होती है वो होती है, मैं इसको लिख दूँ यहाँ पे sigma square x that is E x square minus E x का होल स्क्वायर, मतलब ये वैल्यू चाहिए आपको, तो ई एक्स स्क्वायर चाहिए। तो ई एक्स स्क्वायर निकालने से पहले हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे निकालेंगे x into x minus one की वैल्यू निकालेंगे ना, क्योंकि हमें सबसे पहले इसकी वैल्यू निकालनी पड़ेगी, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे क्या होगा, x is equal to zero to n, है ना, ये आएगा आपके पास x into x minus one p x, p x की वैल्यू रख रहा हूँ n C x p power x q power n minus x, then summation x is equal to zero to n x x minus one, है ना। Then इसको खोलेंगे तो n factorial x factorial n minus x factorial p power x q power n minus x. Student यहाँ पे x x minus one है तो इसको x x minus दो बार उल्टा लेके जाना पड़ेगा ना, x factorial को कम करना पड़ेगा ना, तो ये आएगा x is equal to zero to n x x minus one n factorial, तो ये आएगा x x minus one, यहाँ लिखूंगा मैं x minus two factorial, तो यहाँ पे भी x minus two चाहिएगा आपको, है ना, तो वही कंसेप्ट हम लगाएंगे यहाँ पे p power x q power n minus x. तो स्टूडेंट देखिए यहाँ पे x is equal to zero to n, है ना, ये आएगा, ये x से कैंसिल हो गया, then यहाँ पे x, तो मैं क्या करूँगा, ध्यान दीजिए, मैं लिखूंगा n x minus two factorial, तो वो भी मुझे यहाँ भी चाहिए, तो क्या करेंगे, ये आएगा n minus two minus x minus two factorial, है ना, तो ये n की जगह n minus two भी चाहिए, तो इसको खोलना पड़ेगा, तो ये आएगा n n minus one n minus two factorial, यहाँ पे भी अपने को x minus two चाहिए तो p square into ये आएगा x minus two, ये तो एज it is हो जाएगा n minus two minus x minus two, है ना, तो यहाँ पे ये वैल्यू बाहर ले लेंगे हम, तो ये आएगा आपके पास n into n minus one p square, और इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे दिया आएगा p plus q power n minus two, और इसकी वैल्यू किसके बराबर होती है हमारे पास, वन के बराबर होती है, तो ये आएगा n into n minus one p square आएगा, है ना। तो ये जो वैल्यू आएगी ये हमारे पास किसकी आएगी, e x into x minus one आएगा। पर हमें किसकी वैल्यू चाहिए स्टूडेंट, हमें चाहिए यहाँ पे ई एक्स स्क्वायर की वैल्यू चाहिए, तो यहाँ पे जो ई एक्स स्क्वायर आएगा वो किसके बराबर आएगा, ध्यान दीजिए e x into x minus one plus e x आएगा। जब आप इसको सिंप्लीफाई करोगे, लाइक इसको मल्टीप्लाई करते हैं ना, इसको मैं मल्टीप्लाई करूँ तो एक्स स्क्वायर माइनस एक्स आएगा ना, इसको अगर हम सिंप्लीफाई करते हैं तो क्या आएगा यहाँ पे x square minus x plus e x आएगा, और जैसे आप खोलोगे तो ये आएगा e x square minus e x plus e x, तो ये से ये क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, तो बचेगा ये। तो इसको बिल्कुल हम इस तरह से लिख सकते हैं। और स्टूडेंट यहाँ पे इसकी जो वैल्यू है वो कितनी है, n into n minus one p square plus e x, e x की वैल्यू कितनी है, ये एन पी है, बिल्कुल ठीक लिख सकते हैं इसको। इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा n square p square minus n p square plus n p, ये n p n p common लेंगे हम, तो यहाँ आएगा ये n square p square plus n p common लिया तो ये आएगा वन माइनस पी, और वन माइनस पी की वैल्यू किसके बराबर होती है स्टूडेंट, क्यू के बराबर होती है, तो ये आएगा एन पी क्यू, Then ये उठा के यहाँ रखेंगे तो ई एक्स स्क्वायर की वैल्यू आएगी N square P square plus N P Q, और ई एक्स की वैल्यू यहाँ पे एन पी है तो ये आ जाएगा एन पी का होल स्क्वायर। तो ये टर्म से ये टर्म कैंसिल, तो यहाँ पे कितना आएगा एन पी क्यू, और ये हमारा क्या होता है, वेरिएंस होता है। तो इस तरह से हम यहाँ पे मीन और वेरिएंस की वैल्यू निकालते हैं। तो स्टूडेंट मैंने जो ये टॉपिक समझाया आपको बिल्कुल समझ में आया होगा। और अब इसके बाद जो मैं नेक्स्ट वीडियो लेने वाला हूँ जिसके अंदर मैं आपको समझाऊंगा कि binomial distribution पे बेस्ड जो न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स आती है एग्जाम में वो किस तरह से हम सॉल्व करते हैं। So student thank you so much for watching my videos, और बने रहिए मेरे साथ। मेरे पुराने जितने भी वीडियोस हैं वो यहाँ लास्ट स्क्रीन में आ रहे होंगे, आप देख सकते हैं। बहुत सारे अलग अलग टॉपिक पे मैंने इंजीनियरिंग, मैथमेटिक्स और बीएससी वाले स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पे कंटेंट अपलोड कर रखा है। So thank you so much for watching my videos. बने रहिए, लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you so much.